नमस्कार प्रियतुला रासिवाले जन्वरी महिने का एक तारिक से ले करके 30 तारिक अमद्दे का संपूर्ण मासिक रासिफल ले करके मैं स्लोजा डॉक्टर रवी गुप्ता आपके समक्ष प्रस्तुत हो क्या हूँ प्रिय तुला रासी वाले आज मैं आपको बताऊंगा जनवरी महिने में ग्रहूं के स्थित्यों के नुसार आपके जीवन का संपूर्ण रासी फल जिसमें मैं आपके कर्म छेतर रिशे ले करके धन, शंपती, दामपत्य जिवन एवं अन्य जो महत्पूर्ण महत्पूर्ण बाते होती हैं इन सभी चीजों पे संपूर्ण तोर पे ब्रिहत जनकारी परदान करूँगा प्रिदर सको, खास करके तुलारासी वाले, आज आपके लिए गुड नूज भी देता हूँ, 17 जनवरी 2023 से सनी की ढईया, जिसको सनी की साड़े साती की छोटिक पनोती बोली जाती है, आपके जीवन में समाप्त हो रहा है यानि जीवन में धाई वर्सों से चल रहा कष्ट जो है, अब जा करके कुछ कम होने के कगार पे आ जाएगा तो चलिए तुलारासी वाले, प्रारम्ब करता हूँ, 2023 के पहले महिने का, यानि जनवरी महिने का संपूर्ण माशिक रासी फल प्रिय तुलारासी वाले, सर पर्थम में प्रारम्ब करता हूँ, आपके कर्म छेत्र का हाल तूला राशी वाले आपके कर्म छेतर पे 17 जनवरी तक सनी के दिरिष्टी है 22 जनवरी तक सुक्र के दिरिष्टी है और 14 जनवरी से सुरी के दिरिष्टी पढ़नी चालू हो जाएगी सुर्व पर्थम मैं आपको यह बता दू क्योंकि सनी जो है आपके कुडली में 17 जनवरी तक केंदर तिर्कोन राज्यों के स्थिती में रहेगा जब 17 जनवरी तक सनी केंदर तिर्कोन राज्यों के स्थिती में रहेगा तो यह कर्म छेतर को अपनी जो इनके कालपूर्श के कुडली में कारकत्व अस्थान होता है, जहां कि यह कारक माने जाते हैं, वहां इनके द्रिष्टी रहेगी सुक्र जो है आपके कुडली में रासी के स्वामी है और वह भी कर्म छेतर को देखें गे अच्पस्ट तोर पे यह प्रमान साबित हो रहा है और 14 जनवरी से जो है सुरी भी देखेंगे 33 ग्रोहों का दृष्टी कर्म छेतर पे पढ़ना ये लाभकारी पोजिशन पे रहेगा यानि आप के जीवन में जो है 22 जनवरी 2023 तक नए बैपार और नए नोकियों के बहुती बहतर आयाम दिखने प्रारम हो जाएंगे जिनको नोकरी को लेकर के परशानिया थी दूर हो जाएंगे बैपार में नए तरक्की के बहतर आउसर खुलने चालू हो जाएंगे इसके अलावा जो है फसे हुए पैसे में निकलना चालू हो जाएंगे लोटरी सटा सेर मार्केट का बहतर लाभ मिलना चालू हो जाएगा कोई रिजल्ट अगर आने वाला है जौब को लेकर के तो आपके फेबर में आना प्रारंब हो जाएगा और इसके अलावा जो सबसे महत्पूर्ण बात यह भी रहेगा कि किसी कारण से गलत आरोप लगा के जो आपको निकाल दिया गया था 22 जनवरी तक इस मामले में भी आपके निप्टारे हो जाएंगे 22 जनवरी के बाद फिर जो है आपके विदेशों से एक्सपोर्ट इल्पोर्ट का काम या वैपार चलता है तो उसमें तरक्की हो जाएगा बड़े भाई बहनों से वैपार में इस्थितियों में दिकते आरे तो उसमें निप्टारा हो जाएगा लेकिन पूरे महने पार्टनर सिपिंग के बैपार में थोड़ी सी दिकते आएंगी इसको लेकर के थोड़ा आपको साउधान रहने की आविशक्ता रहेगी तुला रासी वाले अगर मैं बात करूँ कैसा रहेगा पूरे महने बिदेश यात्रा का योग बिदेश यात्रा कारक बुद्ध जो है वो भाग्यस्थान को स्वैम अपनी रासी को साथविद रिष्टी से देखेंगे और 18 जनवरी से यह मार्गी अवस्था में चले जाएंगे एक्चुली होता क्या है कि तुला रासी में बुद्ध ही जो है यह सीधा बिदेश के कारक होते क्योंकि दौादस और भाग्य को रिप्रेजन्ट कर देते हैं और यह 18 जनवरी से मार्गी हो जाएंगे अताहा आपके जीवरी में 18 जनवरी तक विदेश जनवरी के योगों में प्रबलता दिखने लगेंगी परमोशन पदोनती के साथ विदेश जनवरी की शंभावनाओं में ब्रिधी होता हुआ दिखना प्रारंब हो जाएगा दूसरी महत्पुन बात यहां पर मैं बता दू कि सनी और सुक्र जो है 17 जर्वरी से और 22 जर्वरी से भी आयास्थान को देखेंगे यानि 18 तानी के बाद निच्ची तोर पे जो है आपके जीवन में विदेश जाने की शम्भावना बढ़ जाएंगे अगर मैं बात करना चाहूं कैसा रहेगा इंकम का सोर्स आपकी कुल्ली में आयकारक मंगल है इत्फाक से भले ही मंगल असुभ पोजिशन पे हैं लेकि 7 जर्वरी से वो आयास्थान को देख रहे हैं और आयकारक ग्रह जो है आपकी कुल्ली में वो सुरी होते है अब यहां प आयस्थान को देखेंगे 22 जनवरी से जो है सुक्र आयस्थान को देखना चालू कर देगा और राहू तो अलड़ी पंचम दिरिष्टी से आयस्थान को देख रहा है इत्ते भाग से मंगल भी चौत्य दिरिष्टी से आयस्थान को देख रहा है सीधी बात है जोती सास्तर क का नियाम है कि आय अस्थान को जितना जादा ग्रह देखेगा मनुष्य के जीवन में उतने आय के सोर्स बढ़ते हैं यानि पूरे महने धन में विशेस प्रबलता दिखता हुआ बनता है लेकिन 17 जनवरी के बाद इनकम का सोर्स बहुत ही जबरदस्त बन जाएगा इसकी सुर्वात तो 14 जनवरी से ही होनी चालू हो जाएगी अगर मैं बात करना चाहूं कैसा रहेगा दामपती जीवन का हाल देखिए दूलारासी वाले 17 मेस अस्ट मेस है और 17 जनवरी से सनी की भी नीच दिश्टी 17 अस्थ बता दू पूरे महने दापते जीवन में थोड़े समत भेद थोड़ी आई स्थिरताएं और परिशानियां देखते हुए बनेगा अतहा इस समय आपको कहीं न तो कहीं इस मामले में थोड़ी ध्यान देने की आवेशक्ता निक्षी तोर पे रहेगी इसके बाद फिर अगर मैं बात करना चाहूं तो क्योंकि पंचम अस्थान में सुक्र आएंगे 22 जर्वरी से तो लगनकार अग्रों के इस थितियों में प्रवलता भी मैरेड लाइफ को ठीक करता है लेकिन लव लाइफ तो पूरे महने बहुत ही अच्छा है लेकिन दापते जीवन को ले करके थो रिष्टे कैसे रहेंगे देखिए भाई बहनों से रिष्टे की बात अगर करू छोटे बहनों से रिष्टे बहुत ही अच्छे रहेंगे और 14 जनवरी के बड़े भाई बहनों से चाचाव से रिष्टे सुधार जाएंगे माता की बात करू पूरे महने माता से तालमिल बह अखता है सनी करकरासी से तो 17 जनवरी के बाद पिता के स्वास्त में और पिता से तालमल में आपका सुधार होना चालू हो जाएगा संपती की बात अगर करूँ पूरे महिने भूमी मकान बहां संपती का योग बहुती प्रवल है इसमें कोई शक नहीं है कोई प्रपर्टिस रिलेटेड विवाद या आईस्थिरता या परशानिया है दूर हो जाएगा इतना तक कि 14 जनवरी के बाद पैसे को लेकर के जो वाहन या संपती आप नहीं बना पा रहे थे वो भी मिलना प्रारम हो जाएगा अगर मैं बात करूँ कैसा रहेगा पूरे महने आपके जीवन में लोटरी, सट्टा, सिक्षा, संतान का हाल अगर मैं बात करूँ इस मामले में तो पंचम अस्थान पे सनी 17 जनवरी से विराजमान हो जाएगे और सबसे महत्पूर्ण बाद 22 जनवरी से सुक्र भी पंचम अस्थान पे विराजमान हो जाएगे अब यहाँ पे क्या होगा फिलहाल तो असपश्ट तोर पे मैं बता दू कि केतू की दृष्टी पंचम अस्थान पे थी लेकिन जब से सनी मकर रासी में सूब अवस्था में आया था तब से थोड़ी हालात में सुधार होई थी यानि 17 जनवरी तक आपके जीवन में जो है लोट्री सट्या सिक्षा सेर मार्केट का हाल ठिक ठाक रहेगा 17 जनवरी के बाद उच्षा का लाव है रिजल्ट आपके फेबर में आना चालू हो जाएगा लोट्री सट्या सेर मार्केट में बड़ा लाव मिलेगा संतान से मतभेट की स्थितिया समाप्तोनी चालू हो जाएगी संतान कंसीव होने से रिलेटेड गुड़ी जुज मिलने की शभावनाय बननी प्रार्म हो जाएगी मेंटल पीस दिखता हुआ बनेगा और सबसे महत्पूर्ण बात क्या रहेगा तूला रासी वाले कि 17 जनवरी के बाद फिर जो है आपके जीवन में बड़े बड़े डीशी जाना पले पाएंगे वह रिसर्च से लेकर के हो या अनिचेतरों में भी क्यों ना हो अगर मैं बात करना चाहूं पूरे महने कैसा रहेगा आपके जीवन में स्वास्ट सम्मंदित इस्थितियों का हाल करज का हाल क्या रहेगा केश मुकदमा का हाल क्या रहेगा स्वास्ट कारकस्थान पे स्वैम अपनी रासी में बिरहस्पती बैठे हुए है यानि निश्ची तौर पे जिनको सुगर, BP, thyroid से रिलेटर समस्चे आई थी, मोटापे से रिलेटर समस्चे आई थी, वहाँ ठीक होता हुआ निश्ची तौर पे दीखेगा लेकिन एक बात असपस्च तौर पे मैं आपको बता दू, मंगल के स्थिती वहुत अच्छी नहीं है, अता है urine infection, पेट सम्बंदी थोड़ी सी समस्चे आई, दातों को लेके थोड़ी सी समस्चे आई, देखते हुए बन सकता है, ध्यान देने क्या वे सकता रहेगी उपाय के तौर पे पूरे महिने हन्मान चालिसा का पार्ट आपको करना है, तो करना है, इसके अलाबा जो है, पूरे महिने आपको जो है, किसी भी situation पे भगवान शीव के सिवलिंग पे जल में मधु मिला करके अर्पित करें, जो विवाक को लेकर के समस्यां उसमें कमिया दिखनी चालू हो जाएंगे, तो प्रियतुला रासी वाले, जर्वरी महिने का शंपूर्ण हाल मैंने आप के समक्च प्रजेंट किया है, उमिद करता हूं कि बताएगे जनकारी से पूर्ण रुपें संतूष्ट होंगे, तो चैनल पे नए है, तो लाइक करिए, शेर सब्सक्राइब करिए, मैं हूँ असलोजर डॉक्टर रवी गुपता, मिलता हूँ अगली वीडियो में, और महत्तपुर्ण और ज्यानवर्दत जनकारी के साथ, तब तक लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद